जैसे कि आप सब जानते हैं, सर्दियों का मौसम चल रहा है और मार्केट में मेथी बहुत आसानी से मिल जाती है। और आज हमने सोचा कि मेथी के साथ कुछ एक रेसिपी ट्राई की जाए, जिसके मेन इंग्रेडिएंट्स हैं लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची, जीरा, बेसन और मटर। अब मैं अदरक और लहसुन को ग्रेट कर रही हूँ। अब मैंने अदरक और लहसुन को ग्रेट करके इनका एक पेस्ट तैयार कर लिया है। अभी हम एक पैन में सरसों का तेल ले रहे हैं। और तब तक के, जब तक ये तेल गर्म होगा, मैं बाकी के इंग्रेडिएंट्स चॉप करके रख लेती हूँ। अब एक कढ़ाई में मैंने मेथी और मटर को बॉईल करने के लिए रख लिया है। मेथी मैंने पहले से ही काट के और धोकर रख ली थी। अब उस उस पानी को हमने बॉईल करने के लिए रखना है। उस पानी में मैंने डाला है थोड़ी सी चीनी और नमक थोड़ा सा। चीनी से उसका कलर चेंज नहीं होगा और नमक से उसकी कड़वाहट खत्म हो जाएगी। अब मेरी मेथी बॉईल हो गई है। अब इसको, इसका पानी निकाल के हम एक साइड इसको रख लेंगे। अब हमारा तेल गर्म हो गया है। इसमें मैं सबसे पहले जीरा डालूँगी। अब जो मैंने वो पेस्ट बनाई थी जिंजर गार्लिक, वो डालेंगे और इसको थोड़ा सा भून लेंगे। तो हमारा ये जिंजर गार्लिक पेस्ट जो है, ये हो गया है। अब इसमें हम दो चम्मच बेसन डालेंगे और बेसन को थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। इसमें हम हरी मिर्ची डाल देंगे। अब हमारा बेसन पक चुका है। इसमें हम जो हमारा बॉईल किए हुए मटर और मेथी है, इसको डाल देंगे। अब थोड़ा सा हम पानी ऐड कर देंगे। अब इसमें कुछ, अब इसमें कुछ हम मसाले ऐड करेंगे, जिसमें थोड़ा हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक और थोड़ी सी लाल मिर्ची।
इसको दो से तीन मिनट चला लेंगे। और ये हमारी आद्या, ये अंदर रो रही थी, इसको इसके पापा उठा के अब इधर लाए हैं।
अब ये हमारी आद्या पापा के साथ घूम रही है और मज़े ले रही है।
अब हमारा मेथी मटर जो है वो भुन गया है। अब हम इसमें थोड़ी सी घर की मलाई डालेंगे। आप अपनी मर्ज़ी से डाल लीजिए, जितने आपका मन है चम्मच उतने डाल लीजिए। और ये हमने मलाई डाल के थोड़ी सी चला लिया है। और लास्ट में एक चम्मच मैंने इसमें घी ऐड किया है। आप चाहें तो इसमें बटर भी ऐड कर सकते हैं। ये हमारे घर का घी है। घी डालने के बाद इसका टेस्ट थोड़ा बढ़ जाएगा। और लीजिए हमारी मेथी मटर बेसन की सब्ज़ी तैयार है। सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब हम इसे एक बाउल में निकाल कर रख देंगे और रोटी के साथ एंजॉय करेंगे। लीजिए, हमारी सब्ज़ी जो है अब रेडी हो गई है। इसको आप रोटी या परांठे के साथ एंजॉय कर सकते हैं। और अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिए। Thank you.